आप सब कैसे हो में दिल दों बोड़ारी बहुत अच्छे हैं तो देखिए आज मैं नए परीगे से निया डीज बनाने जा रहे हूं मैं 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 सपना देख रहे ही ते सोई थे ऐजो पर में मैं अपने से इंटर से आई ठाई तो मिजे सपन में आया कि आई हम पी रेशी बनाना है पोतमें जिदार लगता है खाने में अशनीच भी है तो लिखेंगे मैंने चनव का दाल लिया ईको एक-दो हंटे और ढो यह दालेगा इसका नाम रखें हैं नहीं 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 को बताना है कि यह क्या है करेंट करके बताईगा किस-सने भी खाया यह बना करके लोग बताइगा कि हां यह चाहिए मैं हल्का नमक दालूंगे इसमें बार में जब मैं आता अट कर लोग गुठ लोग दालूंगे इसमें पानी युज करूंगे पानी से मैंने यूज़ किया है ठवड़ा बहुत और मैं इसको गैस का चाहाद दो सिटी में मेरा यह दाल पक जाएगा और हामेल मसाला भी देखे जीरा लिया है काली मेर्च लिया है दो चार अरा मेरा मेर्च है आ अपर अपर यह दिखें मैं अलू नहीं नहीं प्पुड़ा साथ काली मेरच लिया पर अलू अलोगी और यह जो मेरा बैंगन है यह बैंगन देखिए मैं अभी खराई करूं इन लोगों अहां देखिए मेरा तुकर में मैंने दाल आलू चाहा दिया है सीटी लगाने के लिए अ मेरा कढाई में का घेल अ वह गरंबन है जो गरंब उझेगा तो ही में डालोंगीरeled केए अभी गरंवा सारी दोस्तों में डल्कियों शुक्या है तुमेरे हमें यह मेरे अधर डाल हैं जाला तो यह तोमाटव डाल गई दो मींडियम सीज़ के टमाटव है और यह देखे यहां में तेल तैयार हुआ गरम हो चुका है अब मैं इसमें यह बेहन डालोंगी यह जो सामातर है इसको भी डालोंगी यह जो चाहिए भरा मीश है यह चुका के लिए तैयार करने हैं और अवी में जा रहे हैं सिनटे को माशाला की इसको तो मैं धंबिया पहीं सब्सक्राइब पकाऊँ गराया तो प्रुखा नहीं अच्छा से तो मैं पुकमाच ने ढख तर पकाऊँ देखें देखें दो तो यह समातर रहें जल्दी कव्त तो देखिए दोस्तों यह में दाल देखिए का पक गया है यह जैसे लिटी चोखा भिहार का खेमेंस है ना इसी तरह यह भी खाना भिहार के लिए खेमेंस है बहुत चाहँ की लोग खाते हैं देखिए मैंने कुकर में अलू उबाल लिया था और मैं इस्टेमाटर जहां पका रही हूं उसमें मैं यालू भी डाल दूगी तकि जितने ह पानी कुकर मैंने उबाला है जोगी पानी होंगी उस्टूख जाएंगे तो ज्यादा तो आज देता है खाने में ऐसे मीज देने पर अच्छा नहीं लगता है कि देखिए इस तर इस मिनत में खूकर रहा दिया है अब मैं बेंगन टमाटर के साथ में इसको भी फ्राइब करूंगी आज को भी पहले आप पूर्पानों पका लेना है इस तो बाल लेना है आज तो ही आप इसको पडाए में डालीए तो पक जाए तो कश्चा नहीं पाएगा अब देखिए यह मेरा दाल से यान है अब मैं इसमें मसाला करूंगी पहले इसम मत लिए पूरार तर देखिए मेने आता भी बूत लिया है यह मेरा आता भी तयार है अब यह मसाले में डाल दोंगी देखिए कि कमाटर का तो अलग हो चुका है यह को चान लोंगी पहले मैं इसमें भी और भी पानी एड़ करूंगी इतना में कुछ नहीं होने मला है देखिए यह देखिए मेरा आटा में इसका ना गोल बुल लोज बना लोगी इसमें सारे आटे के जितनी भी है ना तो को मैं गोल बनाओंगी देखिएया मेरी स्योखा का क्या हाल है यही आटा में प्रारा से पक्षु का है मेरा इतनों आलो भी देखिए फराई दो रहें इतनों अब एक बुल भी पानी जी कोई प्रोसेस इसमें नहीं है तारा पानी देखिए स्कोख जाएगा अब मैं इतों अब आट और पकांगी तो देखिए दोस्तों मेरा दाल भी तियार अब इसको बनाओंगी कैसे पर आटा डालती रहीएगा अब देखिए मैं इससे कटिंग कर देखिए अब देखिए मैं कैसे इसको बना रही है देखिए और हम चौकी पर नहीं बेल रहे हैं कि चौकी पर बेले हैं तो वह छोटा ही बनेगा इसलिए मैं अपने कीचन में ही बेल रहे हैं अपने चाइस पर बेल रहे हैं आज पाइस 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 कि इस मेंने तो में हलका नमक उस्कोर डाली कि न वह विंख दालों कि सवक दन साखिए अब इसको पांच मिनट धाग करके फ़साओं है यहां देखिए चुका है और यहां पर यह त्यार है तो मैं इसको ना पांच मिनट भी पटाऊंगी धाग करके तो देखिए दोस्तों मैंने बेंगन और टमाटर के छील का हटा ली हूँ यह मेरा बेंगन और टमाटर बहुत अच्छा से पक गया है और मैंने तो अभी में तो आद अनुसार इसमें नमक डाल देगी है ध्यान रहे आपने पहले भी मैंने इसमें पहले भी नमक डाल चुकी थी और मर्चावी में डाल चुकी थी तेल भी पहले ही डाल चुकी हूं और मेरा वोजू रेस्पी हो तेयार हो तुका है अब उसमें तड़का लगाना है ले पहले हम डाल पिकल sap Пон है अबंच्ट। छुकी जह माद कर दो दो तेयार हो कि रगना नगेरी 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 नगे तो अब इसमें धन्य पत्ता डाल दूए यहां देखिए मैंने खालीशा जाने के लिए एक बड़्चे का अचार है कठल का अचार है और यह आम का अचार है तो मैं जा रही हूँ तरका लगाने देखिए दोस्तों यह मेरा रेस्पी तैयार है बढ़के हमें इसी तरका लगा हुए अब देखिए हैं मेरा चोखा भी तैयार हो गया है बहुत चेश्की चोखा बनाए हैं आप लोग बहुत बनाते हैं देखिएंगा बहुत अच्छा लगता है वह आलू बाल के अब फिर से फराई कर देंदें देखिए हैं जी रहा है मैंने इसे फराई करने के लिए और दो लाग देश है मैं इसको फराई करूंगी देखिए तो देखिए मैं 40,000 अब इसमें चोखा डाल दी हूं यह आम कहां चार हो गया यह मचे कहां चार हो गया यह कठल कहां चार हो गया यह यहां प्याज हो गया देखिए हां हो गया है आप लोग बना करें घर पर खाईए देखिए कितना नमस्त लगता है और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए के लिए लिए लाइक कीजिए फॉलो कीजिए आप लोग से तुहन है आप लोग नहीं रोगे तो हम कहां सरेंगे यह बताईए तो चलिए घर पर भी बनाकर देखिएगा दोस्तों आप लोग को दिखावी चुकी हूं तो देखिए मेरा चेश्टी खाना आज कर सेयर हो चुका है थांक्यू